स्वागत है दोस्तों आप सभी को टिकराच यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 8 या फिर किसी भी Redmi Mobile में आपको Call Bearing Connection Problem और Invalid MMI Code का Problem आ रहा है तो इसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना तो दोस्तों यहां पर देखिए यह Problem हमें कब कब आता है और इसका क्या क्या solution है मैं आपके सारा यहां पर डिसकेस करने वाला हूँ सबसे पहले तो दोस्तों आप जो कोट यहां पर डाइल कर रहे हो make sure कर लिजेगी वो कोट सही है ठीक है कभी कभी कोट कलत होने पर भी आपको यहां पर यह Problem शो होगा अभी solution किया है दुसरा दोस्तों यहां पर देखे सबसे पहला solution तो आपको settings पर जाना है उसके बाद में आपको एकदम नीचे आके यहां पर ढूनना है यहां पर आपके mobile में शायद आपको application manager शो करे तो यहां पर दोस्तों आपको call management ढूनना है यहां पर इसे clear कर देना है ठीक है या फिर यहां पर आपको पहले forest stop पे click करना है उसके बाद में यहां पे clear data पे click करके सारा clear कर देips उसके बाद में app permission पर जाके यह सारा permission आपको allow कर देता है उसके बाद में दोस्तो जाकी जो हैं आप dialer में जाके कोई भी code आप orchest करके कोई で 있고 आपका problem solve हो जाएगा by chance दोस्तों यह दिन नहीं होता है by any chance देखे 90% तो chances से आपका problem solve हो जाएगा by chance नहीं होता है तो final option है कि दोस्तों आप अपना setting में जाके additional setting में चले जाएए और यहां से दोस्तों backup and reset में जाके अपना system setting को जो है वो reset कर लिजेगा उसके बाद में तो आपका problem definitely solve हो जाएगा उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आयागा thanks for watching